जय हिंद। दोस्तों, चलिए जल्दी से हम लोग एक नज़र डाल लेते हैं इस वीडियो में कल यानी कि 5 सितंबर 2024 को भारत का कैसा SCHEDULE रहने वाला है PARIS PARALYMPICS में और भारत के कौन से पैरा एथलीट्स कल हमको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पर नज़र डालें, पैरा शूटिंग में करीब दोपहर के एक बजे यहाँ पर R six mixed fifty metre rifle prone S H one के क्वालिफिकेशंस होंगे, जिसमें भारत की जोड़ी नज़र आएगी मोना अग्रवाल और सिद्धार्थ बाबू की। और यहाँ पर अगर ये लोग क्वालिफाई कर पाते हैं फाइनल्स के लिए तो फाइनल्स हमको देखने को मिलेंगे करीब दोपहर के तीन बज के पंद्रह मिनट पर। इसके बाद पैरा एथलेटिक्स में आज अगर सिमरन अपना वुमेन्स 100 मीटर टी ट्वेल्व का जो क्वार्टर फाइनल है उसको अच्छे से खेल पाती है और सेमीफाइनल के लिए जा पाती हैं तो कल सेमीफाइनल में हमको नज़र आएंगी करीब दोपहर के तीन बज के दस मिनट पर। और यहाँ से अगर ये फाइनल्स के लिए क्वालिफाई करती हैं तो फाइनल्स में नज़र आएंगी रात के दस बज के सैंतालीस मिनट पर। इसके बाद रात के करीब ग्यारह बज के उनचास मिनट पर man shot put F thirty five में भारत के अरविंद हमको नज़र आएंगे। इसके बाद यहाँ पर पैरा जूडो की बात करें तो करीब दोपहर के डेढ़ बजे यहाँ पर वुमेंस 48 के जी जे टू प्रिलिमिनरी राउंड्स में भारत की कोकिला नज़र आएंगी। और यहाँ से ये अगर फाइनल ब्लॉक के लिए क्वालिफाई करती हैं तो फाइनल ब्लॉक में हमको नज़र आएंगी यहाँ पर करीब सात बज के तीस मिनट पर शाम के। इसके बाद यहाँ पर करीब दोपहर के डेढ़ बजे से ही यहाँ पर मैन सिक्सटी के जी जे वन प्रिलिमिनरी राउंड्स में यहाँ पर कपिल परमार हमको नज़र आएंगे पैरा जूडो में ही। और यहाँ से अगर ये फाइनल ब्लॉक के लिए क्वालिफाई करते हैं तो फाइनल में ये भी हमको नज़र आएंगे रात के साढ़े सात बजे। इसके बाद पैरा आर्चरी में भारत की जोड़ी हरविंदर सिंह और पूजा जातियान की हमको नज़र आएगी कल करीब यहाँ पर दोपहर के एक बज के पचास मिनट पर अपना जो यहाँ पर mix team recurve open one by eight elimination का जो मैच है इसको खेलते हुए। और यहाँ से अगर ये लोग क्वार्टर फाइनल्स के लिए क्वालिफाई कर पाते हैं तो क्वार्टर फाइनल्स में नज़र आएंगे शाम के साढ़े छः बजे से। और क्वार्टर फाइनल भी अगर ये लोग जीत जाते हैं तो करीब साढ़े सात बजे से या फिर सात बज के पचास मिनट के बाद यहाँ पर मिक्स टीम रिकर्व के ओपन सेमीफाइनल में नज़र आएगी भारत की ये जोड़ी। इसके बाद अगर ये लोग मेडल मैचेस के लिए क्वालिफाई करते हैं तो मेडल मैचेस में नज़र आएंगे रात के आठ बज के पैंतालीस मिनट के बाद, और जो गोल्ड मेडल मैच रहेगा वो रहेगा करीब रात के नौ बज के पाँच मिनट पर। इसके बाद यहाँ पर पैरा पावर लिफ्टिंग में भारत के अशोक हमको नज़र आएंगे मेडल राउंड में रात के दस बज के पाँच मिनट पर मेंस अप टू 65 के जी के जो मेडल राउंड्स होंगे उसमें भारत के अशोक हमको नज़र आएंगे।